कि आपसे पूछा गया था किस संस्थान ने पोषण ज्ञान स्वास्थ्य और पोषण पर एक राष्ट्रीय डिजिटल भंडार को लॉन्च किया है? तो किस संस्थान ने किया है? नीति आयोग ने किया है। तो नीति आयोग आपका राइट आंसर होता है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट आपसे पूछा गया था हाल ही में खोजी गई सबसे दूर की गामा किरण उत्सर्जक आकाशगंगा का नाम क्या है? तो उस आकाशगंगा का नाम क्या है? नैरो लाइन सेफर्ट वन है। नेक्स्ट देखते हैं। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया था किस संगठन ने 2021 ग्लोबल फूड पॉलिसी रिपोर्ट जारी की है? तो देखिए 2021 की जो ग्लोबल फूड पॉलिसी रिपोर्ट जारी की है वो किसने की है? वो की है I F P R I ने। अब देखिए इसकी फुल फॉर्म आपसे आगे पूछ सकता है तो क्या होती है? अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान जो है इसकी फुल फॉर्म होती है, तो याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था फोर्ब्स 2020 के अरबपतियों की सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? तो देखिए दोस्तों अरबपतियों की सूची में जो प्रथम स्थान पर रहा है वो रहे हैं दोस्तों जेफ बेजोस, जो अमेजोन के संस्थापक हैं। और बात करें देखिए 2021 में कौन रहे हैं प्रथम स्थान पर, तो वो भी दोस्तों जेफ बेजोस ही रहे हैं। देखिए मुकेश अंबानी जो थे 2020 में वो 21वें स्थान पर थे। और बात करें 2021 में इनका स्थान कौन सा है, तो इनका स्थान है दोस्तों दसवां। और ये दोस्तों भारत के या एशिया के सबसे नंबर वन जो है अरबपति हैं जो मुकेश अंबानी है। तो अगर एशिया में पूछे या भारत में पूछे तो नंबर वन पर मुकेश अंबानी रहे हैं। और पूरी दुनिया की अगर हम बात करें तो वो रहे हैं जेफ बेजोस, जो अमेजोन के संस्थापक हैं। और मुकेश अंबानी का जो स्थान रहा है 2021 में वो दसवां रहा है और 2020 में इक्कीसवां था। तो ये सभी पॉइंट आपको याद रखने हैं जो अरबपतियों की सूची से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेडर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो रेडर शब्द का संबंध है कबड्डी खेल से। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका, किरकुक जो विश्व में सर्वाधिक महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है वो कहाँ पर है? तो ये है दोस्तों इराक में। नेक्स्ट है किस महासागर में डिएगो गार्सिया नाम का द्वीप है? तो वो है दोस्तों हिंद महासागर। नेक्स्ट देखिए अब क्वेश्चन रीजनिंग से है, जे इक्वल टू देखा टेन तथा ये J S M I N E equal to seventy one है, तो E S T A I M A T equal to बताना है कि क्या आएगा। तो देखिए काफ़ी सिंपल है, कुछ नहीं है। जे का कोड कितना होता है, दस होता है, तो यहाँ पर लिख दिया। और इन सब के कोड को क्या है जोड़ के इन्होंने यहाँ पर लिख दिया सेवेंटी वन होता है। तो इन सभी के कोड भी इसी तरह से ऐड करने होंगे, तो कितना आ जाएगा हमारे पास, एट्टी टू आ जाता। तो इस तरह से इसका क्वेश्चन को किया गया है। नेक्स्ट देखिए रीजनिंग सही है, एच का कोड आठ होता है, चलिए लिख लेते हैं हाँ, तो जे का कोड दस होता है और एम का कोड तेरह होता है और क्यू का कोड सत्रह होता है। तो क्या हो रहा है, दो ऐड किया, फिर तीन ऐड किया, फिर चार ऐड किया, तो उसके बाद क्या करना होगा, पाँच ऐड करना होगा। तो कितना जाएगा, सेवनटीन में अगर पाँच ऐड करेंगे तो ट्वेंटी टू। इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर होगा ट्वेंटी टू। किसका कोड होता है, बी का होता है, तो बी राइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखिए रीजनिंग से ही है, छः दस अठारह चौंतीस। तो देखते हैं इसमें क्या हुआ है। सबसे पहले अगर छः और दस में और अठारह में देखें इन तीनों में, तो क्या हो रहा है यहाँ पर दोस्तों चार ऐड किया, फिर उसके बाद आठ ऐड किया और चौंतीस की अगर हम बात करें तो इसमें सोलह ऐड किया। तो इसी तरह से हो रहा है। आगे क्या करना होगा हमें दोस्तों, यानी कि जो ऐड करा किया जा रहा है उसमें दोस्तों टू से मल्टीप्लाई की जा रही है, यानी कि सबसे स्टार्टिंग में चार ऐड किया, फिर टू से मल्टीप्लाई की इसकी तो आठ हो गया, फिर आठ ऐड किया, फिर आठ की मल्टीप्लाई टू से की तो सोलह हो गया, फिर सोलह की मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बत्तीस। और बत्तीस को हमें क्या करना होगा, इसमें चौंतीस में ऐड करना होगा तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास दोस्तों छियासठ। तो छियासठ जो था इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल राइट आंसर था।
नेक्स्ट देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, होली हिमालय किसकी पुस्तक है? तो काफ़ी बार एग्जाम में पूछी गई है ये बुक। तो होली हिमालय जो है ये बुक है दोस्तों ई शेरमन ओकले की। तो राइट आंसर आपका ये होता। नेक्स्ट है आपका किसी तिथि को पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है तो वो उस, वो होती है दोस्तों चार जुलाई को। और इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है दोस्तों अपसौर। तो इसको भी याद रखिएगा। और सबसे जब नज़दीक होती है तो उसको क्या कहा जाता है? उसको उपसौर कहा जाता है, तो इसको भी याद रखिएगा, यही पूछ लेता है। नेक्स्ट देखिए, मुगलों से शिवाजी का पहला संघर्ष कब हुआ था? तो सोलह सौ सत्तावन में हुआ था, जो मुगलों से शिवाजी का पहला संघर्ष हुआ था। नेक्स्ट है आपका ब्लैड ब्लड के लेखक कौन है? तो बैड ब्लड के लेखक जो हैं वो है दोस्तों कुलदीप नैयर। नेक्स्ट देखिए आपका Indian Institute of Ayurveda for drug research कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों Tarikhet Uttarakhand. Most important question है ये, आज दोस्तों आपको पूछा गया हो सकता है आगे ही पूछ ले, तो याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट देखिए आपका जंगल बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो जंगल बुक जो लिखी गई है ये लिखी गई है देखिए दोस्तों रुद्रयार्ड किपलिंग के द्वारा। तो याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन आपका आगे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखिए दांदेली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों आपकी कर्नाटक राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कुली पुस्तक के लेखक कौन है? तो मुल्क राज आनंद है जो कुली पुस्तक के लेखक हैं। नेक्स्ट है आपका यूनेस्को द्वारा प्राकृतिक धरोहर केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों देहरादून में। तो देहरादून आपका इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों देहरादून में। तो दोनों क्वेश्चन आपको याद रखने हैं, देहरादून से पूछ सकता है। यूनेस्को द्वारा जो प्राकृतिक धरोहर केंद्र स्थापित किया गया वो भी देहरादून में किया गया है, और राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड कहाँ पर स्थित है ये भी दोस्तों देहरादून में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में टेलीग्राम सेवा कब समाप्त हुई? तो ये क्वेश्चन दोस्तों आपका आगे ही पूछा जाएगा, तो इसको याद रखिएगा। 2014 में जो है भारत में टेलीग्राम सेवा को समाप्त किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए आपका इलाहाबाद अभिलेख किसने जारी किया? तो ये किया था दोस्तों समुद्रगुप्त ने। नेक्स्ट है आपका संचार उपग्रह के लिए सामान्यतः उपयोग में ली जाने वाली कक्षा कौन सी है? तो वो है दोस्तों भूतुल्यकालिक। तो भूतुल्यकालिक इस क्वेश्चन का आपका बिल्कुल राइट आंसर था। नेक्स्ट आपका किस देश में शिक्षक दिवस को हरि गुरु कहा जाता है? देखिए मलेशिया देश ऐसा देश है जिसमें शिक्षक दिवस को जो है हरि गुरु कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर किसी जनजाति का नाम अनुसूचित जनजाति से सूची में से हटाना है तो जो है किसे उसका अधिकार प्राप्त होता है? तो उसका अधिकार सिर्फ दोस्तों संसद के पास होता है। संसद जो है किसी भी जाति को जो है उसकी अनुसूचित जनजाति की सूची से हटा सकती है। तो संसद इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों काफ़ी बार पूछा गया है, वो काफ़ी ईजी क्वेश्चन था, जो कितने क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है ये पूछा गया था, तो छः क्षेत्रों में दिया जाता है, सभी को पता होगा। नेक्स्ट देखिए आपका राष्ट्रीय आपदा प्रबंध संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों नई दिल्ली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, लोकसभा में स्पीकर का वोट कहलाता है, तो इसको दोस्तों कास्टिंग वोट कहते हैं, जो लोकसभा में स्पीकर का वोट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए आपका, प्रथम भारतीय जिसने सात समुद्र को तैरकर पार किया था, तो वो है दोस्तों बुला चौधरी। तो बुला चौधरी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर था। अब देखिए दोस्तों मैथ और रीजनिंग के उन इंपॉर्टेंट टॉपिक को देख लीजिए जहां से आपकी परीक्षा में लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प भी मिलेगी। देखिए दोस्तों मैथ में जो है आपके एडवांस मैथ से चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और दर्पण प्रतियम से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। रीजनिंग में दिशा संबंधी आपके दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, पाइप टंकी से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, लाभ हानि से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और अनुपात समान अनुपात से आपके क्वेश्चन देखने को मिले हैं। देखिए सिंप्लीफिकेशन से आपके दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कथन निष्कर्ष आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ब्लड रिलेशन से आपके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आयु संबंधी प्रतिशत से देखिए दो क्वेश्चन पूछे गए थे, चाल समय दूरी कार्य यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है और।
राष्ट्रीय आय की गणना सर्वप्रथम की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलिसा परीक्षण किस रोग में किया जाता है? जो एलिस जो एलिसा परीक्षण होता है ये एड्स जो रोग होता है ना, इसमें दोस्तों किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रपति बनने का जो उम्र सीमा होता है वो क्या होता है? राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों बनने के लिए जो न्यूनतम उम्र सीमा रखी गई है वो 35 वर्ष रखी गई है। बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन जीडी में आ रहे हैं। उत्कृष्ट का विलोम शब्द क्या होता है? विलोम शब्द से हर शिफ्ट में तीन से चार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और बिल्कुल यही लेवल है। उत्कृष्ट का विलोम शब्द हो जाएगा निकृष्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक आंख न सुहाना मुहावरे का अर्थ बताइए। मुहावरे से भी तीन से चार क्वेश्चन आ रहे हैं और बिल्कुल ऐसे ही लेवल के। देखिए, एक आंख न सुहाना मुहावरे का अर्थ होगा जरा भी अच्छा ना लगना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीपा कर्माकर का संबंध किस खेल से है? इनका संबंध है जिम्नास्टिक खेल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएसटी का फुल फॉर्म क्या होता है? जीएसटी इसकी शुरुआत 1 जुलाई 2017 में हुई थी। इसका फुल फॉर्म होता है goods and services tax. Next question है, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? युद्ध से हर शिफ्ट में एक दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और बिल्कुल ऐसे ही लेवल के पूछे जा रहे हैं। प्लासी का युद्ध सत्रह में लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभूति का पर्यायवाची शब्द लिखें। पर्यायवाची से भी हर शिफ्ट में तीन से चार क्वेश्चन आ रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा पर्यायवाची, विलोम और मुहावरे, इन तीन टॉपिक से 12 से 14 क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं और बिल्कुल लेवल यही है। विभूति का पर्यायवाची होता है धन, दौलत, संपत्ति, संपदा, रुपया, ये सभी क्या हैं? विभूति के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भुजंग का पर्यायवाची शब्द बताइए। भुजंग का पर्यायवाची होगा सांप, सर्प, अहि, विषधर, ये सभी क्या हैं? भुजंग के पर्यायवाची हैं। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनरेगा की शुरुआत कब से हुई थी? मनरेगा की शुरुआत वर्ष 2005 से हुई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में जो प्रथम पंचवर्षीय योजना है वो कब से प्रारंभ हुआ था? भारत में प्रथम पंचवर्षीय योजना वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईफा 2018 बेस्ट एक्टर किसे दिया गया था? देखिए एसएससी जीडी में 2018 और 19 के बहुत सारे करंट अफेयर क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं। लगभग तीन से चार क्वेश्चन हर शिफ्ट में 18, 19 और 17 के करंट अफेयर से आ रहे हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये इरफान खान को दिया गया था उनकी फिल्म हिंदी मीडियम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में वसा का संचय कहाँ होता है? मानव शरीर में वसा का संचय यकृत में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकुश का शुद्ध वर्तनी लिखें। हर शिफ्ट में दो क्वेश्चन शुद्ध वर्तनी से पूछे जा रहे हैं और बिल्कुल ऐसे लेवल के। ये जो अंकुश लिखा हुआ है ना, ये बिल्कुल शुद्ध रूप में ही लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश लड़का बहुत चालाक है, तुम्हारा लड़का बहुत चालाक है। देखिए हिंदी में इस प्रकार के दो तीन क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं हर शिफ्ट में, जिसमें आपको डैश में वाक्य पूरा करना होता है। ठीक है, देख, देखिए एक और वाक्य है, गीता जो है ना डैश गाना गाती है, गीता जो है वो मीठा गाना गाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इराक की मुद्रा क्या होती है? बात करें इराक की मुद्रा की तो ये होती है दिनार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? भारत का जो राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, ये बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। और ध्यान रखिएगा, भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम सबसे पहले वर्ष अठारह सौ छियानवे में गाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकल का दुश्मन का मुहावरा का अर्थ बताइए। अकल का दुश्मन होना मुहावरा का अर्थ होता है मूर्ख होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लौह पुरुष के नाम से किस महान व्यक्ति को जाना जाता है? ठीक है, तो ये जाना जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को, और इनका संबंध है बारदोली सत्याग्रह आंदोलन से। ये एक क्वेश्चन पूछा गया है अभी जीडी में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे जो छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है वो कौन सा है? देखिए वन्य जीव अभ्यारण्य, नेशनल पार्क, इन सभी से क्वेश्चन जो है ना लगातार पूछे जा रहे हैं जीडी में, एक या दो क्वेश्चन हर शिफ्ट में आ रहे हैं। तो ये देखिए भारत में जो सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है ना वो वारंगल है, जो कि तमिलनाडु में स्थित है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लठमार होली कहाँ खेली जाती है? ये बरसाने उत्तर प्रदेश में खेली जाती है। त्योहार नृत्य से हर शिफ्ट में क्वेश्चन आ रहा है। उर्वरित का विलोम शब्द क्या होता है? उर्वरित का विलोम होगा ऊसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंखें खोलने का अर्थ क्या होता है? इसका मतलब होता है अकल आ जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घृणा का विलोम शब्द क्या होता है? देखिए दोस्तों, बात करें यहाँ पे घृणा की तो घृणा का विलोम हो जाएगा प्रेम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शांति का विलोम शब्द। बिल्कुल जो विलोम शब्द का जो लेवल है ना वो बिल्कुल ऐसा ही है। हिंदी बहुत ही आसान पूछी जा रही है। हिंदी में लगभग आप 20 में से, सॉरी 25 में से 22 प्लस क्वेश्चन कर पाओगे, इतना आसान हिंदी पूछा जा रहा है एग्जाम में। शांति का विलोम हो जाएगा अशांति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, RBI reserve bank of India के जो 25वें जो गवर्नर है ना वो कौन है? आरबीआई के 25वें गवर्नर हैं शक्तिकांत दास जी। इनसे पहले जो 24वें गवर्नर थे ना आरबीआई के वो थे उर्जित पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली चलो का नारा जो है वो किसने दिया था? दिल्ली चलो का जो नारा है ये दोस्तों सुभाष चंद्र बोस जी ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजिया सुल्तान जो है वो किस वंश की थी? देखिए हिस्ट्री से जो है ना काफी क्वेश्चन पूछे गए हैं हर शिफ्ट में। बात करें हिस्ट्री की तो 2 से 4 क्वेश्चन हिस्ट्री से भी बन रहे हैं। रजिया सुल्तान गुलाम वंश की थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा युद्ध स्थल कौन सा है? विश्व का सबसे जो ऊंचा युद्ध स्थल है ना वो सियाचिन ग्लेशियर को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब की राजधानी बताइए। देखिए दोस्तों पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है और ध्यान रखिएगा चंडीगढ़ जो है ना ये फ्रेंड्स हरियाणा की भी राजधानी है और हर, चंडीगढ़ जो है ये एक केंद्र शासित प्रदेश भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवा महल कहां पर स्थित है? देखिए चार मीनार भी आपसे पूछा गया था जो 26 तारीख को एग्जाम हुआ था, जो कि आपका हैदराबाद में है। इस प्रकार के जो है ना मुख्य महल ये सभी आपको ध्यान होने चाहिए कहाँ पे हैं। हवा महल की बात करते हैं तो ये राजस्थान की राजधानी जयपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लक्षद्वीप किस सागर में स्थित है? बात करें लक्षद्वीप की दोस्तों तो ये आपका अरब सागर में स्थित होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर जनरल मोहम्मद अली जिन्ना था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ जो पुस्तक है ना उसे किसने लिखा था? देखिए माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ नामक पुस्तक महात्मा गांधी ने लिखा है और पुस्तक राइटर से हर शिफ्ट में एक या दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाफत आंदोलन कब शुरू हुआ था? बात करें आंदोलन की, खिलाफत आंदोलन की, तो ये वर्ष 1919 में शुरू हुआ था। अभी तक जीडी एग्जाम में लगभग एक क्वेश्चन आपसे आंदोलन से रिलेटेड पूछा गया है हर शिफ्ट में, तो जितने भी मुख्य आंदोलन है याद करके जाइएगा, एक क्वेश्चन पक्का मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक कौन सी मिट्टी पाई जाती है? बात करें सबसे अधिक पाई।
को इस वर्ष जो है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया, यानी कि कुल मिला के दो लोगों को दिया गया। अगला क्वेश्चन था सोनिया लाथर किस खेल से संबंधित हैं? तो इसका राइट आंसर था मुक्केबाजी। सोनिया लाथर जो है ये आपकी मुक्केबाजी से संबंधित है, मुक्केबाजी खेल से जुड़ी हुई हैं। तो सोनिया लाथर मुक्केबाजी इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा मुक्केबाजी। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय किस जिले में है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रयागराज। उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय जो है ये आपका प्रयागराज यूपी में पड़ता है, ठीक है। राइट आंसर यूपी हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा प्रयागराज। अगला क्वेश्चन है, ग्राम सभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? ग्राम सभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु आपकी 21 वर्ष होनी चाहिए, 21 ईयर्स यहाँ पे आप लोगों का सही उत्तर था, 21 वर्ष राइट आंसर था। ग्राम सभा का सदस्य बनना है आपको तो आपकी जो न्यूनतम जो मिनिमम एज है वो आपकी 21 साल होनी ही होनी चाहिए। राइट आंसर आपका 21 साल यहाँ पे सही था। अगला क्वेश्चन है, सौर मंडल के सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर किस तरह घूमते हैं? तो जैसा कि आपको बताया दीर्घ वृत्ताकार पथ होता है, उसी में जो है सौर मंडल के सभी ग्रह जो है सूर्य के चारों ओर यहाँ पे जो है घूमते रहते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, दीर्घ वृत्ताकार पथ इसका सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा, दीर्घ वृत्ताकार पथ यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो इसका राइट आंसर है यकृत। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि जो है ये यकृत होती है। यकृत इसका सही उत्तर है, राइट आंसर है। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत होती है। अगला क्वेश्चन है कि ड्रैगन्स सीड जो किताब है किसने लिखी थी? तो इसका राइट आंसर है Pearl S Buck. Pearl S Buck इसका राइट आंसर है। ड्रैगन्स सीड नामक जो किताब है ये आपकी पर्ल एस बक के द्वारा लिखी गई थी। पर्ल एस बक इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पर्ल एस बक। अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर में रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो कंप्यूटर में रैम का फुल फॉर्म होता है random access memory. Random access memory इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इसमें आप लोगों को बता दें रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय पत्रकार को मैग्सेसे अवार्ड दिया गया है? तो इसका राइट आंसर है रवीश कुमार। रवीश कुमार इसका राइट आंसर है। जो है रवीश कुमार एक भारतीय पत्रकार हैं, उनको जो है मैग्सेसे अवार्ड दिया गया है। मैग्सेसे अवार्ड जो है रवीश कुमार जी को दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र विषय में कितने लोगों को इस वर्ष जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया है? अर्थशास्त्र विषय में इस बार जो है तीन लोगों को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पे तीन लोगों को इसका सही उत्तर था, राइट आंसर था। अर्थशास्त्र विषय में तीन लोगों को इस वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, मिस इंडिया 2019 का खिताब किसने जीता था? मिस इंडिया 2019 का खिताब सुमन राय ने जीता था। सुमन राय यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा सुमन राय।
अगला क्वेश्चन है, मीनाक्षी मंदिर किस राज्य में है? तो मीनाक्षी मंदिर आपकी तमिलनाडु में है। तमिलनाडु इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। मीनाक्षी मंदिर तमिलनाडु राज्य में है, तमिलनाडु इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत मोदी जी ने किस जगह से किया था? किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत मोदी जी ने किस जगह से किया था? तो इसका सही उत्तर था गोरखपुर से। गोरखपुर से इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसान सम्मान निधि योजना की शुरुआत मोदी जी ने गोरखपुर से की थी। गोरखपुर इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि आप जानते हैं कि जीएसटी में कुल कितने नंबर होते हैं या कुल कितने अंक होते हैं? तो आपको बता दें जीएसटी नंबर में जो है पंद्रह, कुल पंद्रह अंक होते हैं, कुल पंद्रह नंबर होते हैं, ठीक है। जीएसटी में कुल पंद्रह नंबर होते हैं, तो पंद्रह यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह। अगला क्वेश्चन है कि शाहनामा रचना जो है किसकी है? तो शाहनामा जो है ये आपकी फिरदौसी की रचना है, फिरदौसी इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। शाहनामा फिरदौसी की रचना है, फिरदौसी यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में कौन सा सरकारी विभाग राष्ट्रीय आय का लेखा जोखा करता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत में कौन सा सरकारी विभाग राष्ट्रीय आय का लेखा जोखा करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन, यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, ठीक है। अगला क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। भारत की सबसे लंबी जो है इंदिरा गांधी नगर नहर जो है किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर था राजस्थान। भारत की सबसे लंबी इंदिरा गांधी नहर जो है ये आप लोगों की राजस्थान में स्थित है। राजस्थान इसका सही उत्तर था, राइट आंसर था। और यहाँ पे आप लोगों को हम जितने भी क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहे हैं सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ आप लोगों को मिलेगा सरकारी जॉब विद अभय टेलीग्राम पर। सरकारी जॉब विद अभय, आप लोग आज ही जाइए टेलीग्राम पर सर्च करिए सरकारी जॉब विद अभय, आप लोगों को टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। करंटली बात करें पंद्रह हज़ार चार सौ ज़्यादा छात्र वहाँ पे ज्वाइन हो चुके हैं। जीके की, ठीक है, GK GS current affair, GK GS और आप लोगों को करंट अफेयर स्टैटिक जीके के भी वहाँ पे आपको क्वेश्चन प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है। स्टैटिक जीके के भी वहाँ पे आपको पीडीएफ प्रोवाइड की गई है, ठीक है। और यहाँ पे आपको बता दें जितना भी कंटेंट होगा ट्रिक्स के साथ दिया गया आप लोगों को, GK GS current affair static GK सभी के ट्रिक्स बताए गए हैं ताकि आपको कम समय लगे याद करने में। तो अगर आप लोग अभी तक टेलीग्राम से नहीं ज्वाइन हुए तो ज़रूर ज्वाइन कर लें। पंद्रह हज़ार चार सौ ज़्यादा छात्र यूपी एस I के हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इसीलिए क्योंकि उनका पेपर आगे की शिफ्टों में लगा हुआ है, उनको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट भी मिल रहा है। और यहाँ पे हमने जितने भी क्वेश्चन शेयर किए हैं इनसे क्वेश्चन आ भी रहे हैं, तो आप लोग इसका लाभ जरूर लीजिए। टेलीग्राम पर सभी छात्र जरूर ज्वाइन हो जाएंगे।
अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए कि बैरिक किस देश की राजधानी है? बैरिक जो है ये आपकी किरबाती, किरबाती इसका सही उत्तर है। बैरिक जो है ये आपकी किरबाती देश की राजधानी है, किरबाती यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा किरबाती। अगला क्वेश्चन है, मुद्रा राक्षस जो है किसकी रचना है? तो विशाख दत्त की इसका सही उत्तर है। मुद्रा राक्षस जो है ये विशाख दत्त की एक रचना है, प्रसिद्ध रचना है। मुद्रा राक्षस जो है विशाख दत्त की एक प्रसिद्ध रचना है, तो विशाख दत्त इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा विशाख दत्त। अगला क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, और जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं आप लोगों को सभी क्वेश्चन हमने टेलीग्राम पर प्रोवाइड किए हैं, तो आप लोग इसकी ज़रूर जो है मदद लें, इन सभी का ज़रूर मदद लें, ठीक है। आप लोगों को आज ही जाना है टेलीग्राम पे।